हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? तो मैं रेडी हो गई हूँ धनतेरस की शॉपिंग के लिए और ये जो इयरिंग्स मैंने पहना है ये थोड़ा हेवी होने की वजह से बहुत ही कम मैं पहन पाती हूँ। खैर आज तो मैंने मैचिंग के अकॉर्डिंग मैंने पहन ली है। तो अभी बज रहे हैं चार, तो मैं तो रेडी हो गई हूँ। भाई साहब मेरे बाहर खड़े हुए हैं, तो बस उनके साथ अभी मैं निकल रही हूँ और थोड़ा सा किचन के लिए और मंदिर के लिए कुछ कुछ लेना है, तो देखते हैं क्या क्या लेते हैं। चलो वीडियो में बने रहो, बाद में मैं आपको शेयर करती हूँ।
तो फाइनली मैं घर से निकल चुकी हूँ, पर मैं जा रही हूँ कहाँ? देखो जाना तो मुझे लोकल शॉप में भी है और थोड़ा मॉल में भी है। तो मैं अभी जा रही हूँ विशाल, और घर से ही निकलते साथ ना इतना सुंदर व्यू देखने को मिलता है। ये मेरे घर से निकलते साथ ही इस रास्ते के ना दोनों तरफ इतना सुंदर नज़ारा है ना, मैं क्या बोलूँ। मैं अक्सर मैं भी चली जाती हूँ और यहाँ के कुछ लड़के लड़की या कुछ लोग ना इधर आते हैं घूमने, क्योंकि ना इस रास्ते में ना इतने सारे स्टॉल लगते हैं, चाय पापड़ी की दुकान होती है काफ़ी सारे, तो लोग इधर सच्ची गिरी मारने आते हैं। और फाइनली हम लोग आ गए हैं विशाल। और मैं आपको बता दूं विशाल में बहुत बहुत सारे ठंड के कलेक्शन आ रखे हैं। तो घुसते साथ ही मैं आपको किड्स जोन दिखा रही हूँ। तो किड्स जोन में यार सीरियसली बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आपको ना काफ़ी सारे कपड़े मिल जाएंगे, चाहे वो छोटे बच्चों के हो चाहे बड़ों के हो। तो जिन जिन को शॉपिंग करनी हो और ठंड की शॉपिंग करनी हो तो वो जाके विशाल में विजिट कर सकता है। क्योंकि मेरे पास समय बहुत कम है तो मैं इधर टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, तो मैं चली जाऊँगी सीधा ऊपर, क्योंकि मुझे किचन से रिलेटेड कुछ चीज़ें लेनी है। मुझे समझ में नहीं आ रहा मुझे क्या लेनी है, पर थोड़ा थोड़ा ध्यान है मुझे क्या लेना है, तो मैं पहले घूम लेती हूँ कि मुझे कुछ मिल जाए। क्योंकि देखो कंटिन्यू कुछ ना कुछ खरीदती रहती हूँ ना, तो मेरा ये है कि समझ में नहीं आता कि क्या लेना है क्या नहीं लेना है। तो अभी मैं ज़्यादा कुछ नहीं लूँगी, क्योंकि जो चीज़ मुझे लगता है कि ये होना चाहिए वो मैं लूँगी। और ये जो चीज़ है ना चॉपर, ये एक्चुअली मैं देख तो रही थी कि लूँ कि नहीं लूँ, बट मैंने सोचा कि अभी मेरा चॉपर अभी ज़िंदा है तो मैं तभी लूँगी। तो फाइनली मेरी शॉपिंग तो हो गई कंप्लीट और मैं आ गई हूँ घर पे। तो मैं आते ही साथ थोड़ा सा बैठी और मैंने सोचा चलो चीज़ों को सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये मैंने लिया है चॉपर बोर्ड और ये लिया है दो बाउल टाइप के हैं ये, ठीक है। और काफ़ी काफ़ी मुझे सस्ते लगे और मैंने इसको कर बाय करा। और ये देखो ये ऊपर से ना थोड़ा ग्रिप टाइप का भी है, है ना। ये टू पीस का सेट और काफ़ी अच्छा लगा। और मैंने लिए हैं दो मग, जो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखो कैसा लगा आपको? मुझे ये मग बहुत अच्छा लगा। पहले मैंने सोचा सिंगल पेयर लूँगी, फिर मैंने सोचा नहीं नहीं दो ही ले लेती हूँ, ठीक है। और एक ये तो मैंने सिंगल ही लिया क्योंकि मैंने अपने लिए लिया, क्योंकि अभी देखो डिलीवरी के बाद ना मेरी टमी बहुत ज़्यादा निकला हुआ है, तो सोचा कुछ <laughs> पियेंगे बना बना के। और ये छोटू सा थाली मैंने लिया, मैंने सोचा मैंने अपनी नोनी के लिए ले लेती हूँ। और मेरा डेली डेली के लिए ना ये मैंने फ्राई पैन लिया, क्योंकि मेरा फ्राई पैन ना थोड़ा सा ना गंदा सा होने लग गया है, तो मुझे वो अच्छा नहीं लगता है उसमें कुछ बनाने में, तो ये मैंने ले लिया। और ये लिया छोटा सा शूज़ मेरी नोनी के लिए, ऑफकोर्स छोटा ही होगा, उसके पैर भी छोटे छोटे हैं। और यार ये तो लेना बनता है यार, उन्नीस रुपये में क्या ही मिलता है, एक रुमाल भी नहीं मिलता है। तो इसमें बहुत सारे वैरायटीज़ आ रखे हैं उन्नीस रुपये में, तो प्लीज़ इसको तो खरीद ही लेना, जाओ तो कहीं ना कहीं काम आएगा। मैंने टू पीस ही लिया, देखती हूँ यूज़ करके कैसा होता है। और ये कुछ खाने पीने के सामान, क्योंकि मैं जब जाती हूँ ना कुछ चुटर पुटर मैं ले ही लेती हूँ।
तो ये कुछ सामान मैंने ले लिए खाने पीने के लिए, ठीक है, क्योंकि अचानक से ना कभी कुछ खाने को दिल कर जाता है और मेहमान आते हैं तो बिस्किट होना ही चाहिए घर पे। तो ये सारी चीज़ें बाई करी और बाई करी थी दो टैडी जो मेरे आ, कार में रखी हुई है, वो उन्हीं के लिए ली है। और आप लोगों को धनतेरस की।